Welcome to next exam. आज है 22 नवंबर 2022 और 22 नवंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व टेलीविजन दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 21 नवंबर को विश्व टेलीविजन दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। हमारे जीवन में टेलीविजन के महत्व को उजागर करने के लिए हर साल 21 नवंबर को विश्व टेलीविजन दिवस मनाया जाता है। आप सोच के देखो, जब टेलीविजन नहीं रहा होगा तो इंसान की लाइफ किस तरह की रही होगी। आज जो भी न्यूज होती है हम रियल टाइम न्यूज टेलीविजन पे सुन लेते हैं। एक वो दौर था जब टेंथ और ट्वेल्थ का रिजल्ट आता था तो वो भी अगले दिन के न्यूज़पेपर में आता था। तो कैसी दुनिया रही होगी सोच के देखो। तो हमारे जीवन में टेलीविजन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट महत्व है, एक अहम रोल है। उसके बाद आया मोबाइल, मोबाइल के बाद आई डिजिटल क्रांति, तो चीज़ें बदली हैं। पहले की दुनिया अलग थी और अब दुनिया अलग है। तो टेलीविज़न का इंसान के जीवन में एक अहम योगदान है। इसको उजागर करने के लिए हर साल 21 नवंबर को विश्व टेलीविज़न दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 21 नवंबर को ही विश्व मत्स्य दिवस यानी कि मछुआरों और मछली किसानों को समर्पित विश्व मत्स्य दिवस भी 21 नवंबर को ही मनाया जाता है। तो 21 नवंबर को ये दो इंपॉर्टेंट डे मनाए जाते हैं, दोनों आपको याद रखने हैं। अच्छा, नवंबर में अब तक जितने भी इंपॉर्टेंट डे बनाए गए हैं मैंने यहाँ पे लिखे हैं और कई बार ये मैंने आपको रिवाइज कराए हैं, ये आपको याद रखने हैं। 1 नवंबर वाला डेफिनेटली आपको याद हो गया होगा, विश्व शाकाहारी दिवस, 7 भारतीय राज्यों का स्थापना दिवस और 2 केंद्र शासित प्रदेशों का स्थापना दिवस 1 नवंबर को मनाया जाता है। और नवंबर से जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन पूछा जाता है वो है 19 नवंबर। 19 नवंबर को विश्व शौचालय दिवस यानी कि वर्ल्ड टॉयलेट डे मनाया जाता है। ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, ये आपको याद रखना है। एक ये बहुत पूछा जाता है राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, ये 11 नवंबर को मनाया जाता है। वैसे आपको सारे रिवाइज करने हैं, एक बार वीडियो को पॉज करिए और इनको आप खुद से रिवाइज करो। जब तक आप खुद से रिवाइज नहीं करोगे ये आपको याद नहीं होंगे। तो वीडियो को पॉज करके एक बार इनको आप खुद रिवाइज करो। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको ही बोलता हूं, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो।
आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश से एआई संबंधी वैश्विक भागीदारी का अध्यक्ष पद ग्रहण किया है? तो अभी अपने देश भारत ने फ्रांस से एआई संबंधी वैश्विक भागीदारी का अध्यक्ष पद ग्रहण किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, और ये पद फ्रांस से ग्रहण किया है, तो ये है मैप में फ्रांस। फ्रांस की कैपिटल क्या है? पेरिस। फ्रांस की करेंसी क्या है? यूरो। और फ्रांस के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? इमैनुअल मैक्रोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे गांधी मंडेला पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो तिब्बत के आध्यात्मिक नेता हैं दलाई लामा, इनको गांधी मंडेला पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। दुनिया में शांति और अहिंसा का संदेश आज भी फैलाने के लिए गांधी मंडेला पुरस्कार से दलाई लामा को सम्मानित किया गया है। आप इमेज में देखो, ये जो आपको मिडिल में खड़े दिखाई दे रहे हैं, यही हैं तिब्बत के आध्यात्मिक नेता दलाई लामा, और इनको हिमाचल प्रदेश के गवर्नर राजेंद्र अर्लेकर ने गांधी मंडेला पुरस्कार से सम्मानित किया है। अच्छा, अभी अजीत अंजुम और आरफा खानम शेरवानी को कुलदीप नैयर पत्रकारिता सम्मान मिला। फ्रांसीसी सरकार के द्वारा अरुणा साईराम को सेवेलियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। प्रसिद्ध मलयालम उपन्यासकार ए सेतु माधवन को एजुथाचन पुरस्कार के लिए चुना गया। 2022 के सर सैयद उत्कृष्टता पुरस्कार से बारबरा मेटकाफ को सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे 2022 का जेसीबी साहित्य पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो उर्दू के प्रसिद्ध साहित्यकार हैं जावेद, इनको अभी 2022 का जेसीबी साहित्य पुरस्कार प्रदान किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं प्रख्यात उर्दू साहित्यकार खालिद जावेद, इन्हीं को 2022 का जेसीबी साहित्य पुरस्कार प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार ने आदिवासी बच्चों में तीरंदाजी को बढ़ावा देने हेतु कितनी अकादमियाँ स्थापित करने की घोषणा की है? तो अभी सरकार ने आदिवासी बच्चों में तीरंदाजी को बढ़ावा देने के लिए 100 अकादमियाँ स्थापित करने की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये घोषणा जनजाति मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 22वें फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप का आगाज कहां हुआ है? तो अभी कतर के दोहा में 22वें फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप का आगाज हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब फीफा, फीफा की स्थापना कब हुई थी? फीफा की स्थापना हुई 1904 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? ज्यूरिख में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? गियानी इन्फेंटिनो। कौन है? गियानी इन्फेंटिनो।
अब कतर, तो ये है मैप में कतर। कतर की कैपिटल क्या है? दोहा। कतर की करेंसी क्या है? कतरी रियाल। और कतर के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? खालिद बिन खलीफा। कौन है? खालिद बिन खलीफा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स जीता है? तो अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स ये अभी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। रेडबुल कंपनी के ड्राइवर हैं मैक्स वर्स्टप्पन, इन्होंने अभी अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स जीता। अच्छा, ब्राजीलियाई फार्मूला वन ग्रैंड प्रिक्स ये जॉर्ज रसेल ने जीता। मैक्सिकन फार्मूला वन चैंपियनशिप ये मैक्स वर्स्टप्पन ने जीती। United States Formula One Grand Prix ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। अच्छा, जापानी फार्मूला वन ग्रैंड प्रिक्स ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। Singapore Formula One Grand Prix ये सर्जियो पेरेज ने जीता। 2022 का Dutch Formula One Grand Prix ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। सेबेस्टियन बेटल ने फार्मूला वन से संन्यास की घोषणा की और 2022 का फ्रेंच ग्रैंड प्रिक्स खिताब ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने छठा एटीपी फाइनल्स खिताब जीता है? एटीपी मैंने आपको कल भी बताया, एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल्स। तो छठा एटीपी फाइनल्स खिताब अभी नोवाक जोकोविच ने जीता है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नोवाक जोकोविच ने कैस्पर रूड को हराकर छठा एटीपी फाइनल्स खिताब जीता है। अच्छा, अभी आईटीटीएफ के एथलीट आयोग में चुने जाने वाले पहले भारतीय शरत कमल बने हैं। स्विट्जरलैंड ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर पहला बिली जीन किंग कप जीता है। होलगर रूने ने 2022 पुरुष एकल पेरिस मास्टर्स खिताब जीता और सैन डिएगो ओपन टाइटल ये इगा स्विटेक ने जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने वासोंग 17 या मॉन्स्टर मिसाइल लॉन्च की है? तो वासोंग 17 ये उत्तर कोरिया ने अब तक की सबसे बड़ी मिसाइल लॉन्च की है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। इसका नाम वासोंग 17 या मॉन्स्टर मिसाइल है। ये एक इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है और उत्तर कोरिया ने जितने भी मिसाइल लॉन्च की हैं उनमें अब तक की सबसे बड़ी मिसाइल है। तो ध्यान रखिए, इसे उत्तर कोरिया ने लॉन्च किया। अब उत्तर कोरिया, तो ये है मैप में उत्तर कोरिया। उत्तर कोरिया की कैपिटल क्या है? प्योंगयांग। इसकी करेंसी क्या है? उत्तर कोरियन वॉन। और इसके प्रेजेंट टाइम पर तानाशाह कौन है? किम जोंग उन। कौन है? Kim Jong Un. अच्छा, उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? तो इन दोनों देशों को डिवाइड करने वाली लाइन को थर्टी एट्थ पैरेलल कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022 में कौन शीर्ष पर रहा? तो नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स इसमें अभी अमेरिका टॉप पर है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अमेरिका फ़र्स्ट पे है, सिंगापुर सेकंड पे है और स्वीडन थर्ड पे है। अच्छा, इस इंडेक्स में इंडिया ने अपनी छह पोजीशन में सुधार किया है और इंडिया अब इकसठवें नंबर पे है। अब अमेरिका टॉप पर है तो अमेरिका के प्रेसिडेंट कौन है? जो बाइडन। अमेरिका ने भारत को करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट से हटा दिया है। अरुणा मिलर ने अमेरिकी राज्य मैरीलैंड के उपराज्यपाल का पद संभाला है। अमेरिका और दक्षिण कोरिया ने विजिलेंट स्टॉर्म सैन्य अभ्यास का आयोजन किया और अमेरिका ने अपनी नई राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति जारी की है। अच्छा, इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती हैं? कोप इंडिया, टाइगर ट्रम्प, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तिरपनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव यानी कि international film festival of India, ये तिरपनवा international film festival of India है, ये अभी गोवा में शुरू हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब गोवा में शुरू हुआ तो ये है मैप में गोवा। गोवा की कैपिटल क्या है? पणजी। गोवा के चीफ मिनिस्टर कौन है? प्रमोद सावंत। और गोवा के गवर्नर कौन है? P S Sreedharan Pillai. अच्छा, अभी गोवा के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री देव दर्शन यात्रा का आयोजन किया। अच्छा, तिरपनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव ये गोवा में आयोजित किया जाएगा, ये मैंने आपको बताया था, और अब ये गोवा में शुरू हो गया है। गोवा ने सिविल एयर नेविगेशन सेवा संगठन एशिया प्रशांत सम्मेलन की मेजबानी की। अक्टूबर 2023 में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन गोवा में किया जाएगा। हर घर जल प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला पहला राज्य गोवा बना है। साओ जुआओ फेस्टिवल ये गोवा में मनाया गया। बारहवां हॉकी इंडिया सब जूनियर राष्ट्रीय चैंपियनशिप गोवा में आयोजित हुई। अच्छा, निर्मला सीतारमण ने गोवा में राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय का उद्घाटन किया। गोवा में बोंडला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोटिगांव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, मोलम नेशनल पार्क है, भगवान महावीर नेशनल पार्क है और डॉक्टर सलीम अली पक्षी विहार गोवा में है। गोवा में पहला एल्कोहल म्यूजियम भी खुला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गोल्डमैन सैक्स ने अगले वित्त वर्ष में भारत की विकास दर का अनुमान कितना लगाया है? तो गोल्डमैन सैक्स ने अगले वित्त वर्ष में भारत की विकास दर का अनुमान 5.9 परसेंट लगाया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। गोल्डमैन सैक्स ये एक अंतर्राष्ट्रीय रेटिंग एजेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहां पूर्वोत्तर के पहले यूनानी चिकित्सा क्षेत्रीय केंद्र का उद्घाटन किया गया? तो असम के सिलचर में पूर्वोत्तर के पहले यूनानी चिकित्सा क्षेत्रीय केंद्र का उद्घाटन किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
अब असम, तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। और असम के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। असम के मुख्यमंत्री ने अभी बाजरा मिशन की शुरुआत की। ट्रीज बियॉन्ड फॉरेस्ट कार्यक्रम असम में शुरू हुआ। कट्टी बिहू त्योहार ये असम में मनाया गया। गृह मंत्री अमित शाह ने असम में पुलिस अधीक्षकों के सम्मेलन का उद्घाटन किया। असम राज्य सरकार ने विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना शुरू की। अच्छा, असम, तो असम में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? काजीरंगा, मानस, ओरंग, डिब्रू सैखोवा, रायमोना, देहिंग पटकई, ये असम के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। असम में कौन कौन से त्योहार मनाए जाते हैं? बिहू, बगरुम्बा, भोरताल और झुमुर, ये असम के इंपोर्टेंट त्योहार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना की शुरुआत की? तो अभी उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना की शुरुआत की। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में व्हीलर द्वीप है और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को। उड़ीसा सरकार ने राज्य को 2023 तक स्लम मुक्त बनाने की घोषणा की। उड़ीसा सरकार ने 10 नवंबर को बाजरा दिवस के रूप में मनाया है। बाजी राउत राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट का उद्घाटन उड़ीसा में हुआ। उड़ीसा सरकार ने बच्चों के अनुकूल पुलिस थानों की घोषणा की। आपदाओं से निपटने के लिए उड़ीसा आपदा प्रबंधन योद्धा तैयार करेगा। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने किसानों के लिए पहला कृषि क्रेडिट पोर्टल सफल लॉन्च किया है। उड़ीसा सरकार ने संविदा भर्ती को पूरी तरह से समाप्त कर दिया है। अश्विनी वैष्णव ने भुवनेश्वर में भारत के पहले एल्यूमिनियम फ्रेट रैक का उद्घाटन किया। उड़ीसा में हैंगिंग सोलर फेंसिंग लगाई गई है। अच्छा, भुवनेश्वर में कलिंगा स्टेडियम में फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप शुरू हुआ था अभी। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने फुटबॉल फॉर ऑल कार्यक्रम शुरू किया। भारत के दूसरे राष्ट्रीय मॉडल वैदिक स्कूल का उद्घाटन उड़ीसा के पुरी में हुआ और उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने चौतरफा रणनीति की घोषणा की। अच्छा, उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोटागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलबन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बाईसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। उड़ीसा में चिल्का लेक है, ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है, गोल्डन बीच है। अच्छा, उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। इतना आप उड़ीसा के बारे में याद रखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह किस देश की दो दिवसीय यात्रा पर गए हैं? तो हमारे रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, ये अभी कंबोडिया की दो दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर गए हैं। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब कंबोडिया गए हैं तो ये है मैप में कंबोडिया। कंबोडिया की कैपिटल क्या है? नॉमफेन। कंबोडिया की करेंसी क्या है? कंबोडियन रियाल। और कंबोडिया के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? हुन सेन। कौन है? हुन सेन। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अमर सरकार पोर्टल लॉन्च किया? तो अभी त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर ने अमर सरकार पोर्टल लॉन्च किया, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने निजी भूमि पर लघु खनिज खनन की अनुमति दी है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आरसी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.